बिहार की जो बिजली वाग की वेकेंसी निकली है दोस्तों उसमें क्रोस्टोर असिस्टेंट के लिए क्या सी लेबस हो सकता है पूरे डिटेल सी लेबस क्या आपका कट अगया था और आपके डोकॉमेंट फेरिपिकेशन समय कौन कौन सा डोकॉमेंट आपको बनवा करके इसमें सिलेबस के साथ-साथ आपके ओफिसर नोटिफिकेशन में आपका मीनिममम क्वालिफाइंड मांक्स भी बताया गया कि जेनरल को आपके ओवी सी को कितना प्रचेंट मांक्स लाना जरूरी है नमस्कार दोस्तों आनंद स्टडी ओनलाइन चनल में आप लोग का फिर से एक बड़ स्वागत है तो आज हम लोग बात करने वाले हैं बिहार में निकली बिजली वग की बेहतरीन वेकेंसी में अलग-अलग परकार का बहुत सारा पोस्ट निकला था लेकिन आप लोग का ब वेकेंसी में इस नौकरी को हम पा सकते हैं क्योंकि बहुत साय लोग क्या होते हैं कि नॉर्मल गेरेशन किये थे तो उनके लिए एक अच्छा सा पद यहां पर निकला जो की क्रोस्पोंडेंस करका और अस्टोर असिस्टेंट का होगा तो इसमें आपको अगर सफलता पाना उस पोस्ट पर एनलेसिस करके हम अधर वीडियो हम दे पाएंगे आपको ठीक है तो आप चाहे लड़का है चाहे लड़की है आपके लिए सबके लिए हम बताने वाला है कि क्या कैसे आपको करना चाहिए ताकि आपके बिहार बिजली विवाग में एक पद आपका जरूर ह हो जाए तो सबसे पर इस वीडियो को लाइक कर दिएगा बोलना ना पड़े सब्सक्राइब भी कर दिएगा और सेर भी कर दिया कुछ लोगों में और आईए हम लोग सुरू करते हैं क्रॉस्पोंडेंस के लिए और स्टोर असिस्टेंट के लिए आपका क्या-क्या बोला सबसे पर आपका हम सुरुवात करना चाहते हैं आपके सिनेवस से भी पहले कि आपके लिए क्वालिफाइंग मांक्स आपके ओफिसिल उट्फिकेशन में ही दे दिया गया मतलब कि आप फॉर्म भर देंगे ठीक है फॉर्म तो भर दिये उसके बाद एडिमिट कार्ड आए लेकिन हो चुका है तो इस पर ध्यान भी देना होगा थोड़ा सा कि समझ लिए कि हुआ क्या था इसलिए मिनिममम क्वालिफाइंग्स भी रखा जाता है कि आपको इसको ध्यान रखना चाहिए अब यहां मिनिममम क्वालिफाइंग्स क्या है कि आप अगर परिच्छा देत हैं अच्छा यह qualified max जो है percentage की अधार पर होगा तो percentage की अधार पर भी होगा फिर भी कोई फिरक्ष das हैं क्योंकि 100 नंबर का exam है तो percentage निकालेंगे थो उतना ही नंबर का same आने वाला ठीक है यानि कि कहलें कि 40% नंबर यह बोला है कि लईएगा तो हम past कर तो मतलब कि 40 नंबर लाएंगे तो पास कर देगा और बीसी के लिए बोला गया 36 नंबर लाएगा तो पास कर देगा EBC के लिए बोला है कि 34% अप लाईएगा तो पास कर देंगे यानि कि 34 नमबर अगर आप ले आते हैं EBC में तो आप पास कर दिये जाएंगे SC, ST और All Female जितने भी केटेगरी की फीमेल है सब के लिए बोला गया है कि 32 नमबर आप अगर लाते हैं क्योंकि आभी का जो ही वेकेंसी है दोस्तों वो सभी में कट ओफ माहिने रखता है कट ओफ वो होता है कि maximum marks जिसके आ रहा है उसका selection पहले होगा और seat बचेगा तब यहां तक जाकर के आपका पहुंचेगा तब हो सकता है कि आपका selection हो जाए यह बोला जाता है इसलिए होता क्या कि जैसे कोई 95 नंबर लाया कोई 75 नंबर लाया कोई 80 नंबर लाया कोई 60 नंबर लाया और 60 तक आयोग जो है चुनते-चुनते मतलब अस्ट्रेंट का संख्या फूल हो गया उसका वेकरेंसी में, क्योंकि लिमिट मातरा में ही सीट है, आपको पता है कि 4016 यहां पर सभी मिला करके, सभी पोष्ट को मिला करके सीट निकला हुआ है जिसमें सबसे पहले 2610 था उसको बढ़ा करके 1406 सीट किया गया जहां पे आपको मौका मिला कि 4016 सीट पे आफ आइट कर पाएंगे तो अगर 60 नंबर में लात लिए यह सभी सीट फूल हो गया तो 40 वाले का से होगा 35 वाले का कहा से होगा 34 वाले का कहा से होगा तो यह चीज आ आपके लिए इसलिए जरूरी है आप जब एक्जाम देंगे तो इसी को फेस करना पड़ेगा आपको 100 कोस्टन का आपका एक नंबर का होगा कितना नंबर का एक नंबर का होगा और 90 मिनट का आपको समय दिया जा रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत आपको यहीं पर होने वाला अब दिक्कत क्या है कि एक मिनट से कम जब एक कोस्टन पर होता है तो आपको किसी भी कोस्टन को जल्दी सॉल्व करना पड़ता है ताकि समय का दिक्कत आपको ना हो जाए डेड़ घंटे में 100 कोस्टन आपको चाहिए और निगेटीव मार्किंग नहीं है यह आपके लिए बहुत अच्छा है ठीक है निगेटीव मार्किंग नहीं है बहुत अच्छा है सभी कोस्टन पर ठीक लगाना है चली यहां तक तो केलियर है और आपके जो भी कोस्टन होंगे और 10th level के होंगे मतलब 10th level पर ही आपका question पूछा जाएगा ठीक है अब भर इसको अलग बात है होगा लेकिन फिर भी आप प्रेक्टिस करिएगा तो अच्छा से कोई दिक्कत नहीं होगा तो यह आपका होगे एक्जाम पैटर्न बता दिए अब सिलेबस को समझने के लिए कहा गया है आपके और साथ में करेंट अफेर्स भी आता है और आपको यहां पर स्क्रीन पर दिख जाएगा और कौन-कौन से यहां पर टॉपिक दिए जाएगे ज्यादा नहीं है लेकिन लिखा यह कम है लेकिन पूछेगा बहुत ज्यादा अब बीस नंबर अब देखिए एक चीजा आपको और हम समझाना चाहते हैं कि नंबर ओफ कोस्टन अभी कनफर्म नहीं है आपके ओफिसन उट्फिकेशन में कहीं भी नंबर ओफ कोस्टन का जिक्र नहीं किया गया है लेकिन संभवता लगभग यही रखा जाएगा ठीक है अगर बदलता भी यह दो दिक्कत है लेकिन यही रखा जाएगा यानि कि जेनरल नौलेज से 20 कोस्टन लॉजिकल रिजिनिंग य तो आपका यहां पे 100 कोस्टन हो रहा है ठीक है इसके लिए आपको 90 मिनिट का समय दिया जाएगा अब बारी बारी से बात करते हैं कि क्या क्या इसमें डिटेल कहा गया है आपके ऑफिसल नोटिफिकेशन में कहा कहा से यह कोस्टन को पूछेगा तो जेंडर नौलेज से आ अगर आप नहीं जानते हैं तो नए हैं तो ध्यान दखिएगा इस करेंट अफेर्स को आप जरूर एक वारीड करिएगा जो आपके स्क्रीन पर दीख रहा है यह टॉप स्पीड पब्लिकेशन का एडवांस करेंट अफेर्स है आप यहां से अगर पढ़ते हैं तो करेंट आया है मार्केट में सब कोई पता भी नहीं है आप अगर लेते हैं तो आप इससे अच्छा दनकारी उपलग्द कर सकते हैं अपने लिए और बहुत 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 बहुतरिन तरीके से इसमें सभी चीज को दिया गया है और लास्ट में अब्जेक्टिव कोश्चन भी दिये गया है ताकि आप जो पढ़े हैं वो बना भी सकते हैं कोई दिक्कत आपको होने वाला नहीं है तो यह ध्यान रखिए के लिए मार्केट में जाईए और इस बुक का स्ट्रीन सोट ले लिए इसको दिखाईए कि हम यहीं करेंट अफेर्स को आपको बता दिए क्ल इंडियन जोगरफी आपका भुगोल से कोशन पूछा जाएगा जोगरफी से कोशन पूछा जाएगा और लिख दिया है कि इंडियन जोगरफी से कोशन पूछेंगे यानि भारतिये भुगोल को ही आपको पढ़ना है बिश्चु का भुगोल को आपको नहीं पढ़ना को ठीक है अगर आप बिजली विवाग का बहतरीन तयारी करना चाहते हैं तब आप लड़का है चाहे लड़की है बार-बार बोल नहीं इस बात को समझेगा आपका नंबर भले की उपर नीचे हो सकता है क्योंकि लड़का का थोड़ा सा उपर जाएगा कट आपका कम जाएग साइंस एंड टेक्नोलोजी से आपका कोशन पूछाएगा यह बताया गया कि जेनरल नोलेज में हम इस कोशन को इस टॉपिक से पूछेंगे ठीक है तो इतना आप कवर कर लिएगा और जो भी आपको हम दे रहे इसका स्क्रीन सोट आप लेकर कर रखिएगा ताकि मतलब जी होता है और रिजिनिंग तो मेरा सबसे मजबूत है तो बिल्कुल आपको बना देना है वहां अगर आप 15 और 12 बना करके आएंगे तो आप हीरो नहीं हो पाएंगे ठीक आपको बनाना है और बनाने के लिए पढ़ना पड़ेगा यानि कि अगर असकोर करना है तो सबसे पहले आसांग टॉपिक कोहीं शुरू करना चाहिए ताकि उससे एक भी कोशन न चूटे अगर आप यह सोच रहे हैं कि 20 में से 17 हम बना देंगे तो यह सोचिए कि 3 क्यों नहीं बनेगा अगर यहां 3 नहीं बनेगा तो क्या उस 3 को आप जेंडर नोलेज में मैंनेज कर अगर रिजनिंग का बात करते हैं तो आपके सामने दिख रहा होगा स्क्रीन पर लॉजिकल रिजनिंग 10 लेवल कहीं पूछा जाएगा अब यहां कहा जा रहा है कि एनालोजी से कोशन पूछेंगे से कोशन पूछेंगे और यह सभी रिजनिंग का टॉपिक है आप इसको रिजनिंग का किताब है ऊसमें भी आप पढ़ सकते हैं वैसे हम आपको जीके का मैत कख़ा किताब हम सगा इससे पहले वाले वाले वीडियो में इस से पहले दो वीडियो बन चुकए है जो कि आपको देखना महत पूर्ण है थमनल यहां पर दीख रहोगा दोनों का यह दोनों वीडियो इस वीडियो को देखने के बाद आपको देखना ओगा ताक कि आपका और भी क्यृरियर्टी बढ़ेगा ठीक है उसमें किताब बेगर भी हम सेड़् सिरीज से कोशन बनेगा अरिफ्मेटिकल रिजिनिंग से आपका कोशन बनने वाला है तो यह सभी टॉपिक इसका स्क्रीन सोट लिजे बस यहीं टॉपिक को पढ़िए ज्यादा नहीं पढ़िए यहां पे इस टॉपिक को पढ़िए और आप कोशन को बना कर गयेगा ठीक है चलिए तो रिजिनिंग का भी कन्फूजन खत्म हुआ उसके बाद आता है आपका क्वांटिटी यह क्वांटिटी आप्टिटूड का मतलब आपका लगफग मैथ पूशा जागा यहां पे और यह मैथ भी आपका अरिफ्मेटिक से ही लगफग रहेगा आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर लगकर क्या आ रहा है आप यहां देखिएगा अरिफ्मेटिक कहीं पोर्षन दिया गया है ठीक है अब यहां क्या है सबसे पहले परसेंटेज से कोशन पोचेगा तो परसेंटेज को पढ़ लेना परसेंटेज का मतलब क्या वही जो आप अच्छे से कोशन आने वाला है time and distance से भी कोशन आएगा profit and loss से भी कोशन आने वाला है उसका सिंप्लिफिकेशन से कोशन आने वाला है उसका average से और problem on age से आपका कोशन आने वाला है यह सभी topic को आप मार्क करिए और इसी topic को पढ़िए मैथ में ठीक है जो आसान है सबसे पहले तो इसको आप ignore भी कर सकते हैं अगर easy लगता तो बिल्कुल करना है नहीं लगता है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है जिसको simple सा समझे जिसको English हाट लगता है वो English को छोड़ ही दे Hindi पर पूरा focus कर दे question चाहिए Hindi हाट लगता है Hindi को छोड़ दे English पर फोकस करते हैं कोई एक सब्सक्राइब चोड़ भी सकते हैं जो कम नंबर का कोई दिक्कत नहीं होने वाला ठीक है ज्यादा लोड भी बढ़ाने के लिए नहीं बता रहा है क्योंकि रिजल्ट आपका हो जाएगा अब बात करते हैं आपे आपके English comprehension के लिए तो यहां से 10 question आ आपका पूछा जाएगा पैसेज कंप्रिहेंसर मतलब कुछ पैरागराफ लिख करके कुछ कोशन वेगरा भी पूछा जा सकता है तो यह चीज आपका English में पूछा जा रहा है जो कि आपका syllabus में दिया गया है ऑफिशन अट्फिकेशन में जेनरल हिंदी में अगर हम बात कर होता है यहां पर जेनरल हिंदी का तो हिंदी में ध्यान देड़े गांशा आपके कि आपके ग्रामर करेंशनYU क्याा कि यहां पें पार इंगलीस में लिखliest दिया गLYए गल्थी किया है अब यहां और यहां से कि para पाबरा लोगोक्ति हो गया वोकेवलरी यानि उसमें कहने का मतलब कि आपका बिलोओं सब्द लगभग पूछा जाएगा ठीक है उसका सब्द कार्थ पूछा जाएगा कुछ परेगराफ बेगरा देकर करके फिर्ण दे ब्लैंक्स पूछा जाएगा कुछ परेगराफ लिख सकता है वह कुछ लिख दिया वह सुध है उसका सुध रूप कौन सा है चार उप्सन में रहेगा उसको चुनना होगा इंट्र नेम सायानम यानि बिलोन सब परियावाची सब यह दोनों पूछेगा आपसे फ्रेज और मुहावरा भी आपसे पूछेगा तो यह सभी चीज ह ऐसा भी हो सकता है तो बागे सिलेवस को आपको में बता रहे हैं बेसिक नॉलेज ओफ कम्प्यूटर में क्या पूछेगा बताया गया है बेसिक नॉलेज ओफ कम्प्यूटर यहां पर आप ध्यान देंगे फंडामेंटल ओफ कम्प्यूटर पूछेगा इसमें CPU, Memory, Hard Disk, Input, Output Device, Knowledge of Number System यह सब पूछेगा कम्प्यूटर में ठीक है कोई भी किताब चोटा सा कम्प्यूटर का होगा यह GKJS का Book आपके पास होगा ठीक है पुझा पूजा पूछेट कीए थे वह भी अगर आपके पास है तो उसमें भी कम्प्यूटर के कोश्चन दिये गया है पढ़ सकते हैं ठीक है यह सभी चीज मिल जागा CPU, Memory, Hard Disk, Input, Output, Device, Knowledge of Number System, Basic Concept of Computer पूछेगा उसके बद हार्डबियर और सॉप्ट्वेर के बारे में और लाइक भी कर रहे हैं सब्सक्राइब भी कर रहे हैं तो यह सभी चीज जो है इसके बारे में भी पूछेगा ठीक है अब यह नहीं पूछेगा कि लाइक कैसे होता सब्सक्राइब कैसे होता पूछेगा यह कि वेव ब्राउजर क्या होगा इमेल के बारे में आप क्या ज पूछेगा ठीक है basic knowledge of cyber security यानि बारे में पूछेगा ठीक है मलबेर के बारे में पूछेगा वारम के बारे में internet security के बारे में network security के बारे में और firewall के बारे में भी आपसे पूछेगा यह computer का आपको syllabus बताया गया अब यहां पर समझे कि पढ़ना ज्यादा important है ठीक है एक दो तीन चार पांच छे सब्यक्त से question पूछा जाएगा अगर यह सब्यक्त आप clear कर लेते हैं तो बोला गया है कि आपका जितना अच्छा number होगा ऊपर से मतलब cutoff जो निकलेगा merit list में इसी परकार से आपको merit list में ना के अधार पर तो आप क्या बन पाएंगे तो correspondence बन पाएंगे और store assistant बन पाएंगे store assistant और correspondence काफी अच्छा बेतन भी है काफी अच्छा जॉब भी आराम दायक है पैसा भी अच्छा खासा मिलेगा आपको कोई दिक्कत नहीं अगर इसका काम उनके बारे में जानना चाते हैं काम हो गया इसका workload हो गया क्या time table होगा तो comment करना होगा आपको comment करेगा जितना ज्यादा ठीक है वीडियो को like share subscribe करेगा तो में समझ में आता है और वीडियो बनेगा वो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाएगा ठीक है यह सब चीज ध्यान दिजेगा तो यह सभी syllabus आपक document verification के समय मतलब जब आपका document verify किया जाएगा return के बाद तो आपको कौन कौन सा documents लेके जाना है आपके screen पर दिखरा होगा यहां पर यह सभी को screenshot लेकर करके तयार करते रहिएगा आप चाहे किसी भी कास्ट से संबंदित हैं ठीक है किसी भी category से हैं उसका अगर certificate खोज रहा है तो वह जरूर आपके पास होना चाहिए यह सभी certificate आपके पास होना चाहिए और लेके भी आपको जाना पड़ेगा ठीक है तो यह सभी को अपने पास रखेगा क्योंकि यह सभी चीज आपको सब कोई नहीं बताता है यह detail में हम इसलिए बता पाता है क्योंकि आप हमसे जु हो जाएगा पढ़ने से ही नहीं होगा अच्छा नंबर लाने से ही नहीं होगा जेनल कट ओफ 58.90 गया था आपके 2018 को वेकेंसी बिजली विवाग में आया था उसमें ठीक है इबी सी का बावन गया था बी सी का मेल में गया था 562 3 स्ट में गया था च्छेड़े समलो आठ त और इस बार और कट ओफ उपर जाने वाला है अब आप लोग फीमिल का देखें दोस्तों कि कितना कम गया था 33 गया था जेनरल में फीमिल का एबी सी में फीमिल का आठ नौ नंबर में उठा लिया यह नौकरी दे दिया उसको सरकारी नौकरी और यहीं लोगों को कम लग रह हैं पढ़ रहे हैं मिनत कर रहे हैं और हम समझाएं दिए ठीक है तो दिक्कत है नहीं चले यह हो गया बीसी में अगर देखें में फीमिल का तो 26 गया था 8.69 गया था आपका सी केटेगरी में जो कि और भी कम है सबसे कम इसी को माना जा रहा है और इसी को देख करके आप लोग मोटिवेट हैं लेकिन मेहनत करिएगा तो जिरूर इस बार भी आपको मिल जाएगा लेकिन ऐसा ने कि बस इतना ही मेहनत करिया कि आपको आर्ट नंब है तो क्या करें देखें नॉर्मल आपको बता रहें कि अगर आप वाए हैं ठीक है तो आपको सतर से 75 नंबर लेकर करके चलना चाहिए कि यह हम मेरा कौनिफाइंग मार्क सोना चाहिए मतलब कि इतना नंबर हम को लाना है अगर हम प्रेक्टिस दे रहें या बना रहें या क गरस अगर आप हैं तो कमसे कम 45 पलश आपको लेकर चलना यहाँ चाहिए किसी भी जलना चाहिए और पिद से करना है होगा है अगर फिर इस वीडियो को देखना है तो आप देख सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं देख लिए वीडियो को और फिट से सभी जनकारी को आप जानेगे और समझिए कि हमको बिजली भाग में यह लेना है जो कि अश्टोर असिस्ट्न का हो सकता है तो आपको मिल जाएगा ठीक है चली हुआ करते हैं आपको सब्सक्राइब करते हैं तो आपको सब्सक्राइब कर लिए करने के लिए लाइक जरूर कर दिएगा ताकि हम आपके साथ रहें कोई वीडियो में राये तो सबसे पहुंच भाए आप आप से зах country में आपका कमेंटन पर आपके जो भी कमेंट आ लाएंगे ज मिलिंग आपसे त्यारी बहुतरी करते रहें करते हैं ठिक है थैंक यू जै हिंद